उत्रप्रदेश में अलिगर मुस्लिम युनिवर्सिटी के छात्र नेताओं ने डॉक्टर काफील खान के खिलाफ NSA की कारवाई पर रोश्ट रताया है छात्र नेताओं ने कहा है कि एक शक्स को बेल मिलने के बाद उस पर NSA की कारवाई नहीं की जा सकती है मामले को लेकर छात्र नेताओं ने 1986 में एटा के एक मामले पर सुप्रीम कोट के आदेश का हवारा दिया और योगी सरकार पर खुनस निकालने का आरोप लगाया इसके बाद भी इसके साथ ही उन्होंने राजदेश्त्रों के आरोप में जेल में बंद शरजील इमाम के खिलाफ कारवाई पर सभी कारवाई पर भी सवाल खड़े की और आपको बता दे कि बीते 12 दिसंबर को एम्यू में भड़काओ भाशन के आरोप में डॉक्टर काफील खान को मुंबई से ग्रफतार कर जेर भेज दिया गया था इस मामले में बीते सोमवार को काफील खान को कोट में जमानत मिल गई थी लेकिन काफील खान जेल से रहा होते ही इससे पहले ही शुकरवार को जिला मजिस्ट्रेट अलिगर द्वारा रसूका यानि की एनसे की कारेवाई कर डॉक्टर काफील खान की जेल से रहाई पर रोक लगा दी गई इस मामले में एम्यू छातर संग के पूर्वध्यक्ष फैजूल हसन और पूर्व उपाध्यक्ष अब्दुल कादिर जिलानी ने जॉक्टर काफील पर एनसे की कारेवाई के विरोध में सवाल उठाने शुरू कर दिये हैं चादरे नेताओं ने कहा है कि 1986 के एटा के डियन द्वारा इसी तरह की एक कारेवाई पर सुप्रीम कोट ने कहा था कि एक बार किसी की अगर बेल हो जाए तो जिला प्रसाशन उस पर एनसे की कारेवाई